नमस्कार, इस वीडियो में हम समझेंगे कि GPF यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड, इस पर ब्याज की गणना कैसे होती है। GPF दरअसल राजस्थान सरकार के या कोई भी सरकारी कर्मचारी जो ओल्ड पेंशन स्कीम के अंतर्गत लगे हैं या फिर जो राजस्थान में अब ओल्ड पेंशन स्कीम लागू होने वाली है, इसके अंतर्गत GPF की जो कटौती होगी उस पर जो ब्याज 7.1 प्रतिशत की दर अभी चल रही है उसके अनुसार मिलेगा। तो उसमें ब्याज हमारे खाते में कैसे जुड़ता है, एक साल में किसी भी कर्मचारी को कितना ब्याज मिल सकता है, डिपेंड करता है उसकी जमा राशि पर। तो आप किस प्रकार से इसकी गणना होती है, आज मैं आपको एक S S O I D खोलकर, जिनकी सेवा है वो 20-25 साल हो गई है, तो ऐसी स्थिति में हम उस S S O I D को खोलकर दिखाएंगे कि एक सरकारी कर्मचारी है जिसने अभी तक कितना पैसा जमा किया है और इसी ब्याज जो एक साल का हम देखेंगे वित्त वर्ष 2021-22 का, कि उसे अभी तक कितना पैसा ब्याज के रूप में मिला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने एक S S O I D open की है और यहाँ पे हम देखेंगे state insurance provident fund new पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया तो अब इस कार्मिक की S S O I D open हो चुकी है और यहाँ से अपने को एक ये पॉपअप दिखाई दे रहा है, इसको हम क्लोज कर देंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं GPF अकाउंट। तो GPF अकाउंट में वो भी मतलब ओपनिंग बैलेंस है वो आज के समय में देखा जा सकता है उनतीस लाख नौ हज़ार एक सौ छियानवे रुपये इनका ओपनिंग बैलेंस है। यहाँ पे हम देखेंगे एक साल का, पिछले साल का यानी कि 2021-22 के दौरान इनकी कितनी राशि जमा थी ओपनिंग बैलेंस स्टार्ट के समय, और अब जब साल अंत हो गया तो उस समय है वो कितनी राशि इनके अकाउंट में जमा हो गई है ब्याज के रूप में। तो चलिए देखते हैं इसको। तो सबसे पहले हम क्लिक फॉर GPF ट्रांजैक्शन इस पर करते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे होंगे कि जैसे ये ट्रांजैक्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए आप यहाँ पे देखिए, ये जो अभी फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2022-23, तो यहाँ पर इनका ओपनिंग बैलेंस है वो इतना दिखा रहा है उनतीस लाख नौ हज़ार एक सौ छियानवे पॉइंट छः। अब यहाँ पर आप एक पिछले साल हम देखते हैं 21-22 का, तो यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस यानी 21-22 में अप्रैल माह तक इनकी जो कुल जमा राशि थी वो थी पच्चीस लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ आठ रुपये, ठीक है। और ये कार्मिक प्रति माह बीस हज़ार रुपये GPF के रूप में कटवाता है, यानी कि GPF इनकी प्रति माह कटौती होती है बीस हज़ार रुपये की। बीस हज़ार रुपये की GPF कटौती होती है। तो आप यूँ देख सकते हैं कि इस कार्मिक को यहाँ पे तक आते आते इनकी जो राशि है वो 25 से सत्ताईस लाख इक्कीस हज़ार हो गई, ठीक है। और सत्ताईस लाख इक्कीस हज़ार हो गई। और उसके बाद में हमने ये देखा कि इनकी जो इंटरेस्ट है, साल के अंत में जो इंटरेस्ट मिला इनको एक साल का वित्त वर्ष 2021-22 के लिए वो मिला है एक लाख सत्तासी हज़ार आठ सौ और सत्तासी, एक लाख सत्तासी हज़ार आठ सौ सत्तासी पॉइंट अट्ठासी रुपये इनको ब्याज के रूप में राशि मिली है। और अब अगर देखें तो इनकी जो कुल राशि है जमा वो है उनतीस लाख नौ हज़ार एक सौ छियानवे पॉइंट छः रुपये। तो ये कब की है? 2021-22 में इनको इतना ब्याज मिला था। उससे पहले अगर आप देखोगे तो इनको जो इंटरेस्ट मिला था वो मिला था एक लाख छप्पन हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये और एक लाख छप्पन हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये जो मिला था वो मिला था बीस लाख रुपये पर। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे तीस लाख के लगभग इनकी राशि अपने GPF अकाउंट में जमा है जो इन्हें रिटायरमेंट के समय मिलेगी। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये जो GPF में ब्याज की जो गणना है वो दरअसल प्रत्येक तिमाही के आधार पर होती है, क्योंकि प्रत्येक तिमाही के बाद इसकी ब्याज दर चेंज कर दी जाती है। कभी-कभी नहीं भी की जाती है, कभी-कभी बदल देते हैं और कभी इसको बढ़ा दिया जाता है, कभी घटा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे होंगे शुरुआत में इनका जो ब्याज है कम था, लेकिन जैसे जैसे आपका जो जमा अमाउंट जितना ज़्यादा होगा उतना ही ब्याज आपको दिया जाएगा। तो एक कार्मिक जिसे एक लाख सत्तासी हज़ार रुपये तो ब्याज के रूप में आ रही है और यही राशि है वो साल दर साल बढ़ती जाती है, ठीक है ना। तो ये पहले एक लाख छप्पन हज़ार थी, उससे पहले एक लाख उनचालीस हज़ार थी, फिर इससे पहले एक लाख चार हज़ार थी। तो ये कैसे बढ़ रही है? ये बढ़ेगी आपकी जमा राशि पर और इनकी जो कटौती है वो बीस हज़ार रुपये हो रही है। तो इसी स्थिति में इनकी जो एक साल में ही लगभग दो लाख चालीस हज़ार के आसपास है वो पैसे जमा हो जाते हैं। ढाई लाख के लम, लमसम पैसे है वो ये GPF अकाउंट में हर साल जमा कर देते हैं। तो अभी तक इनके दो लाख रुपए ही जमा हुए हैं, क्योंकि दो महीनों की फरवरी और मार्च की राशि है वो अभी तक इनकी क्रेडिट नहीं हो पाई है। हालांकि वेतन तो बन गया है लेकिन इसमें अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो ये जैसे होगी तो लगभग ये मान के चलिए कि दो लाख रुपए इनको ब्याज के रूप में मिलेंगी। कब से? 2021-22 के वित्त वर्ष में। तो ये गणना दरअसल हालांकि इसके जो खाते में जो पैसे आते हैं ब्याज के वो तो साल के अंत में आते हैं, लेकिन इसकी जो ब्याज की गणना है वो प्रत्येक माह के हिसाब से की जाती है। क्यों अभी जो वर्तमान में जो इंटरेस्ट रेट चल रही है वो चल रही है सेवन पॉइंट वन प्रतिशत, ठीक है। तो एक महीने में कितनी राशि इनकी जमा थी उसके आधार पर इनकी गणना की जाती है और उसी के आधार पर ही इनके जो अप्रैल माह तक आते आते इनके पैसे हैं वो GPF अकाउंट में जमा हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि GPF की राशि है जिस पर ब्याज आपको कितना और कैसे मिलता है। धन्यवाद।